साथियों एक समय ऐसा लग रहा था कि बारतिय कार बाजार में कार निर्मादा कंपनियों की बात करें तो मारूती नमबर वन पे है ही है लेकिन नमबर दो पे उन्ड़े ही है और उनको टकर देना वाला कोई नहीं था अला कि जो नमबर तीन था उसके लिए किया और टाटा के बीश्ट में जो टकर चल रही थी और ऐसा लग रहा था कि साइद किया टाटा को पीछे छोड़ दे लेकिन पिछले दो तीन मैने उसे कुछ एशा हुआ है कि ये सबी अनुमान दरे के दरे रह गए और टाटा ने जि पाथियों टाटा आगे ही आगे बढ़ता जा रहा है और ऐसा लग रहा है कि आने वाले कुछ समय बाद हो सकता है वो हुंड़ई को टफ कंपुटिशन दे और दूसरी नमबर गली लड़ाई शुरू हो जाए कि एर फरवरी 21 की बात करें तो टाटा ने कुल 27,225 यूनिट बेचने में सफलता प्राप्त की है और यदि वर्ष दर वर्ष की तुलना करें यानि फरवरी 20 की तुलना करें तो उस समय केवल 12,430 यूनिट भी किती हालागि इस समय तक कोरोना का कुछ जंजट सुरू हो गया था इसलिए यहां कड़े कम है लेकिन फिर भी यदि तुलन इस दिन के मैने में जनुरी से जादा गाड़ियां बेचने में कारें बेचने में सफलता प्राप्त की है टाटा ने जनुरी 21 में उसमें 26,988 यूनिट बेची ती जो 1% जादा अब फरवरी 21 में होगी है जब 27,245 यूनिट भी की है लेकिन साथ ही हो यह आंकड़े तब है जब खेल की में शुरुआत हुई है क्योंकि अभी टाटा सफारी के आंकड़े जब आएंगे जब वो बिकना सुरू होगी लोगों के हाथ में उसकी डिलेवरी होना सुरू होगी तो निश्चे तोर से टाटा काफी ज़्यादा आगे बड़ेगी इतना ही नहीं उसकी जो पांच लाग के आसपास उसकी प्राइज रहेगी ओरन बिल नाम से आ रही है तो वो और ये सफारी आने के बाद अगले जुलाई के बाद हम यह मान सकते हैं जो त्योहारी सीजन आएगा उसमें हुंड़े किया और टाटा की लड़ेगी देखने वाली होगी हम ऐसा मान सकत हैं अलांकि किया अब काफी पीछे रहती दिख रही है के राने वाला समय बताएगा कि जो तीसरे नंबर पर या दूसरे नंबर पर है उसमें कुछ बदला होता है या नहीं होता है यहां तक है आपने इस वीडियो को देखा इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद झांधगा बदला है